दोस्तों आप लोग मुझे ईमानदारी से कमेंट करके बता दो कि आप लोगों को सोशल स्टडी सब्जेक्ट में यानी history, geography, civics, political science जैसे सब्जेक्ट में आपको 100 में से हाईएस्ट मार्क्स अब तक कितने मिले? फटाफट से कमेंट होना चाहिए, मैं आप लोग के कमेंट चेक करूंगा, ठीक है। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं, बहुत सारे बच्चे जो मेरे आसपास रहते हैं, कुछ मेरे ऑफलाइन में थे, कुछ ऑनलाइन में आप लोग तो है ही, तो वो मुझे हमेशा से मैसेज करते हैं और कमेंट करते हैं या फिर मिलते हैं तो बात करते हैं कि सर सोशल स्टडी सब्जेक्ट में उनको बड़ा डर लगता है। क्यों डर लगता है? बहुत ही वास्ट सब्जेक्ट है, बहुत ही बड़ा सब्जेक्ट में हिस्ट्री में आप देखोगे आठ आठ दस दस चैप्टर होते हैं, ज्योग्राफी में अलग दस चैप्टर होते हैं, पॉलिटिकल साइंस सिविक्स में अलग से पांच पांच छह छह चैप्टर होते हैं, मतलब कुल मिला के उनका ना बीस पच्चीस चैप्टर हो जाता है और एक ही बार उनको पेपर देना पड़ता है। अब दसवीं वाले को थोड़ा सा अच्छा है कि यार उनका हिस्ट्री हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस साथ में होता है, फिर ज्योग्राफी अलग होता है, लेकिन बहुत सारे आप देखोगे तो बहुत सारे पेपर साथ में भी आ जाते हैं, तो फिर भी पढ़ना तो पड़ता ही है। मतलब इन शॉर्ट हिस्ट्री जो पॉलिटिकल साइंस है वो अलग पेपर होता है और ज्योग्राफी अलग पेपर होता है, लेकिन फिर भी आपको पढ़ना तो पड़ता ही है बहुत ज्यादा। और आपके हमेशा से ना बहुत कम मार्क्स आते थे, एवरेज मार्क्स आते थे, आप कभी भी टॉप नहीं कर पाते थे, ऐसा कुछ मुझे कमेंट्स आ रहा था। तो यार मैं आप लोगों का ना दुख और दर्द जो है ना समझता हूं, क्योंकि मेरे भी सेम जब मैं टेंथ स्टैंडर्ड तक था तो मेरे कभी भी 90% से ऊपर मार्क्स इसमें एसएसटी सब्जेक्ट में, सोशल स्टडी सब्जेक्ट में नहीं आए। तो फिर मैंने जब सोचा कि नाइन्थ चला गया, टेंथ का स्टार्टिंग यूनिट टेस्ट वगैरह चला गया, तो मैंने डिसाइड किया कि यार अगर टेंथ में मुझे लगभग 80% 85% स्कोर करना है तो मुझे यार एटलीस्ट सोशल स्टडी में 80% 85% मार्क्स निकालने पड़ेंगे, यानी 100 आउट ऑफ 80 85 मार्क्स निकालने पड़ेंगे, तभी मेरा एवरेज बनेगा और तभी मेरे परसेंटेज भी अच्छे आ जाएंगे। तो मैंने कुछ लॉजिक लगाया और वही लॉजिक मैं आपको बताना चाहता हूं। थोड़ा सा अपग्रेडेड वर्जन है क्योंकि उस टाइम पे कुछ चीजें नहीं हुआ करती थी, जैसे यूट्यूब वीडियोस एंड बाकी इंटरनेट वगैरह उतना नहीं हुआ करती थी, आज के जमाने में है। तो थोड़ा सा मैं अपग्रेड करके एक तरीका मैं आपको बताऊंगा, इसीलिए टॉपिक का नाम रखा है दोस्तों कि सोशल स्टडी सब्जेक्ट में Top Karne Ka Guru Mantra। और गुरु कौन है आपका? मैं राहुल सर, गुरु राहुल दादा म्हणता तुम्ही मला, तो गुरु मंत्र गुरु समझ लो, और मैं आपको एक मंत्र देने जा रहा हूं। तो नमस्कार दोस्तों, शुरुआत करते हैं वीडियो की। मेरा नाम है राहुल जायसवाल एंड स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल JR TALKS में। तो दोस्तों सबसे पहला टॉपिक जो मैं बताना चाहता हूं कि कोई भी सोशल स्टडी सब्जेक्ट हो, कोई भी स्टैंडर्ड में क्यों ना हो आप लोग, सबसे पहले हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, सिविक्स या फिर पॉलिटिकल साइंस ले लो, इसमें आप लोग 90% मार्क्स से ज्यादा आप स्कोर कर सकते हो। अब आपके मन में आया होगा कई सारे ऐसे बच्चे जिन्होंने ऑलरेडी निकाला है 90% मार्क्स, ईमानदारी से बोलना निकाला होगा, अच्छी बात है, लेकिन मैं चाहता हूं कि आपके जितने भी मार्क्स अभी तक आए हैं उससे भी बेहतर मार्क्स आने वाले समय में आपके एग्जाम्स में आए। और ये सोशल स्टडीज कब तक होता है? टेंथ तक होता है। जब तक आप, अ, टेंथ में हो, उसके बाद इलेवेंथ में जाओगे तो कॉमर्स लोगे तो सोशल स्टडी नहीं होगा, अ, साइंस लोगे तो सोशल स्टडी नहीं होगा। लेकिन अगर आप आर्ट्स चूज करते हो, eleventh standard stream arts, अ, स्ट्रीम चूज करते हो, तो आपको हिस्ट्री और ज्योग्राफी फिर से पढ़ना पड़ेगा, तो उसमें तो आपको फिर से ये टेक्निक काम आएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बोल सकता हूं कि आपको करना यह है कि आप लोग का जो भी चैप्टर है, चाहे हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, पॉलिटिकल साइंस या फिर सिविक्स हो गया, इसमें आपको हर एक चैप्टर्स को ओपन करके देखना पड़ेगा कि कौन-कौन से टॉपिक्स है इसके अंदर।
अब टॉपिक्स कैसे पता चलेगा? जैसे मैं हमेशा से बोलता हूं कि टेक्स्ट बुक से बड़ा और बढ़िया चीज कुछ है ही नहीं। टेक्स्ट बुक से मतलब बोलते हैं ना, इतना इजी, इतना अच्छे से प्रिस्क्राइब किया हुआ सबसे बेस्ट चीज लर्निंग के लिए होती है टेक्स्ट बुक। लेकिन वही होता है कि क्वेश्चन आंसर्स में हम लोग को टिक मार्क करना पड़ता है, अंदर ढूंढ के करना पड़ता है, और बाकी आप किसी पब्लिकेशन का बुक खरीदते हो तो डायरेक्टली आंसर दिया रहता है, आप उसको रट सकते हो डायरेक्टली, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन टेक्स्ट बुक रीड करने से एक फायदा ये होता है कि आपको समझ में आता है कि ये टॉपिक है, इसका ये पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन है, करेक्ट है, उसका ये पूरा थियोरेटिकल पार्ट है, फिर ये टॉपिक है। तो जब आप हर एक चैप्टर को खोल खोल के हिस्ट्री का, ज्योग्राफी का, पॉलिटिकल साइंस का जब आप एनालाइज करोगे हर चैप्टर को, तो आपको समझ में आएगा कि क्या टॉपिक है। फिर आपको आपका जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, पी वाई क्यू जिसको मैं बोलता हूं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को साथ में रखना है। अब सिर्फ एक पेपर मतलब दो से तीन पेपर ले लो, तीन चार पेपर ले लो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का। समझ लो कि आप हिस्ट्री का पहला चैप्टर पढ़ रहे हो, हिस्टोरियोग्राफी इन द वेस्ट, ठीक है, ये पहला चैप्टर का नाम है आपका। तो हिस्टोरियोग्राफी जो पहला चैप्टर है आपका, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठाओ और उसमें ढूंढो कि इस चैप्टर में से कैसे क्वेश्चंस आए थे पिछले दो तीन साल के क्वेश्चन पेपर में। तो समझ लो कि आपने ढूंढा और आपको लगभग तीन से चार क्वेश्चन मिल गए तीन चार क्वेश्चन पेपर में कि इस चैप्टर में से ये क्वेश्चन आए थे। तो चुपचाप आंख बंद करके उस टॉपिक को आईएमपी मार्क कर लेना, उसको टिक कर लेना कि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, क्वेश्चन पेपर में इस चैप्टर में से अगर क्वेश्चन आएगा तो यही आ सकते हैं, यही तीन चार क्वेश्चन आएंगे, इसके अलावा नहीं आएंगे। तो उसको आप टिक मार्क कर लो और जितना हो सके वो क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से पढ़ना। लेकिन वो पढ़ने वाला टॉपिक मैं अभी एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन सबसे पहले आपको क्या करना है, हर एक चैप्टर को ओपन कर करके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में से देख देख के, चाहे वो क्वेश्चन हो, गिव रीजन हो, शॉर्ट नोट हो, आंसर इन ब्रीफ हो, डिस्क्राइब हो, फिल इन द ब्लैंक्स हो, मैच द फेयर हो, ट्रू और फॉल्स, सब कुछ आपको बस टिक मार्क करते जाना है। आपका भले ही हर सब्जेक्ट के लिए एक एक दिन जाए क्यों ना, दो तीन दिन वेस्ट होगा चलेगा, मैं तो उसको वेस्ट नहीं कहूंगा कहूंगा क्योंकि ये आपके लिए यूटिलाइजेशन है। तो आपका टाइम जाएगा चलेगा उसको टिक मार्क करने में, लेकिन जिस दिन आप टिक मार्क कर लोगे आपका पूरा टिक मार्क करके हो जाएगा। तो बस आपको पूरा एक रास्ता क्लियर नजर आ रहा होगा कि ये मैंने टिक मार्क किया, अब बस मुझे यही पढ़ना है, मैं आराम से अच्छे मार्क्स निकाल सकता हूं। मतलब विजन क्लियर हो रहा है, रास्ता जैसे घोड़े के यहां पे इस प्रकार ऐसा लगा देते हैं, क्या बोलते हैं उसको हम लोग, क्या तो बोलते हैं मुझे याद नहीं है, लेकिन इस प्रकार का ना ऐसा दो कपड़े जैसा कुछ तो चीज लगा देते हैं ताकि ना उसको यहां का और यहां का दिखाई ना दे, क्योंकि हमारा काम क्या है, घोड़े को सिर्फ सीधा देखना। तो वो यहां पे ऐसे लगा देंगे, अगर आप अपने हाथ को इस तरह रखो और देखने की कोशिश करो साइड में, तो आपको साइड की चीजें दिखाई नहीं दे रही क्योंकि ये चीज पैक हो गया है। ये सिर्फ सीधा देखने के लिए होता है, तो आपको सिर्फ सीधा देखना है इस वक्त। सेकंड चीज, जैसे ही आपने वो इंपॉर्टेंट मार्क कर लिया है उसके बाद आपको रीड एंड लर्न करना है, क्योंकि जितना हो सके आप जब उसको रीड करोगे, ठीक है, जो टॉपिक मार्क किया, समझ लो आपने मार्क किया मार्क्सिस्ट थ्योरी, तो मार्क्सिस्ट थ्योरी क्या है भैया, उसको पढ़ता हूं एक बार, रीड करता हूं, याद नहीं कर रहा हूं मैं, रीड करता हूं कि क्या है, ठीक है ना। इसमें जो मार्क्सिस्ट है या फिर और भी बहुत सारे उसमें ये थे हिस्टोरियन थे, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, मैं पिछले साल मैंने हिस्ट्री पढ़ाया आप लोगों को, बहुत सारी चीज मैं भूल जाता हूं, I am not a history teacher first of all, मैंने पढ़ाया फिर भी मतलब मेरे को ना थोड़ा सा ना सोचने में अच्छा लगता है कि देखो मैंने हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस भी पढ़ा के रखा है और कंप्लीट किया हुआ है, आप देखो जाके बहुत मजा आएगा, बहुत अलग तरीके से मैंने पढ़ाया और फिर भी बच्चों ने देखा अच्छा रिस्पॉन्स दिया, for that I am so grateful for all of you कि आप सभी ने हमें इतना अच्छा रिस्पॉन्स दिया कि यार जो बंदे को कभी हिस्ट्री अच्छे से आता नहीं था, आज उसने भी हिस्ट्री पढ़ा के रखा हुआ है और बच्चे पसंद कर रहे हैं और उससे कुछ वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन ले रहे हैं।
बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अब रीड एंड लर्न कर सकते हो, क्या करना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज रीड एंड लर्न करना है आपको कॉन्सेप्ट, क्योंकि समझ लो हर एक के पीछे कहानी होती है। अभी जैसे आपने एट नाइन स्टैंडर्ड में शिवाजी महाराज की कहानी सुनी होगी, सेवन स्टैंडर्ड में था, नाइन्थ में आ गए कुछ और था, टेंथ में आ गए, अब टेंथ में हिस्ट्री में कुछ और है, स्पोर्ट्स एंड हिस्ट्री है, फिर आपका मार्क्सिस्ट थियरी के बारे में है, फिर ना वो, um, हिस्टोग्राफी इन द वेस्ट है, हिस्टोग्राफी फिर इंडियन ट्रेडिशन का है, तो ऐसे कई सारी चीजें दी हुई है। तो आपको अगर उसका मतलब समझ में आ रहा है कि हिस्टोरियोग्राफी का मतलब क्या होता है, ये वेस्ट में कैसा था, ये कौन कौन से हिस्टोरियंस थे, इन्होंने क्या क्या बात रखी थी, ठीक है ना, ये ओरल सोर्स क्या होता है, रिटर्न सोर्स क्या होता है, मटेरियल सोर्स क्या होता है, ये सब चीज अगर आप समझ पा रहे हो, सेम ज्योग्राफी में भी, ठीक है ना, ज्योग्राफी में जो भी हमने पढ़ा था, पहला जो, जो चैप्टर था वो फील्ड विजिट वाला चैप्टर था, फिर वो लोकेशन एंड एक्सटेंड था, ऐसे कई सारे चैप्टर्स आपने पढ़े हैं, है कि नहीं। तो ब्राजील का और इंडिया का है, ये पूरा चीज है उसमें, तो आपको समझ में आ रहा है कि उसमें है क्या, तो आधा से ज्यादा जो लर्न करने का टेंशन है वो खत्म हो जाता है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि आप क्या लर्न कर रहे हो। हमारे टाइम में हम क्या करते थे, हमको कोई समझ में खास नहीं आता था। हमारे स्कूल में भी, मतलब मैं, मैं किसी को डिफेम नहीं करूंगा, लेकिन हमारे स्कूल में भी इतना अच्छे से नहीं सिखाया जाता था कि ऐसे टीचर आएगी और फटाफट पढ़ा के चली जाएगी, हमको कुछ समझ में नहीं आता था कि वो चैप्टर में है क्या। तो हम क्या करते थे, सोशल स्टडी सब्जेक्ट को प्योरली ब्लाइंडली रट्टा मारते थे। मैं मेरी बात कर रहा हूं, नाइन टेंथ स्टैंडर्ड में हम लोग ब्लाइंडली रट्टा मारते थे हिस्ट्री को, क्योंकि कुछ समझ में नहीं आता था, कोई समझाने वाला इतना था नहीं ना, यूट्यूब चैनल हुआ करते थे उस टाइम पे कि चलो भैया स्कूल में नहीं समझा तो घर पे आके यूट्यूब चालू करके Rahul Jaiswal JR tutorials type करके देख लिया मैंने, तो आपको तो बहुत अच्छा सुविधा मिल गया है, हमको नहीं था, तो हम रट्टा मारते थे। लेकिन क्या होता था कि रट्टा मारने का एक डिसएडवांटेज ये था कि जब ब्लाइंडली हम रट्टा मारेंगे तो पढ़ा हुआ चीज भूल जाते थे, एग्जाम में याद ही नहीं आता था क्या हो रहा है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसका कॉन्सेप्ट पहले क्लियर करके रखना पड़ेगा, क्योंकि कॉन्सेप्ट आप हमारे वीडियोस देख रहे हो, कुछ टेक्निक फॉलो कर रहे हो, एक्सप्लेनेशन सुन रहे हो, तो एक बार आपका कॉन्सेप्ट समझ में आ गया उस टॉपिक का, अब उसको लर्न करना इजी हो गया। तो अब आपको क्या करना है, बाय हार्ट करना है। जैसे याद करते थे, ठीक है ना, ये है, ऐसे ऐसे याद करते थे, वैसे ही आपको याद करना है, that is nothing but the रट्टा, रट्टा मारना है, लेकिन उसके पहले आपने कॉन्सेप्ट क्लियर किया हुआ है, तो आपको क्या पढ़ रहे हो वो समझ में आ रहा है, तो वो समझा करो, आंसर को बाय हार्ट करो विद द पोमोडोरो टेक्निक। अब ये टेक्निक है क्या, इसको मैंने अलग अलग नाम दिया है, कुछ लोग पोमोडोरो टेक्निक बोलते हैं, वैसे इन्वेंशन इसका यही नाम से हुआ था, पोमोडोरो से ही नाम हुआ था, वैसे मैं इसको ब्रेक द चेन बोलता हूं, ठीक है ना, फिर, अ, ब्रेक इवन स्ट्रेटेजी बोलता हूं। इसका मतलब एक्चुअल में ये होता है कि आप ना लगातार मत पढ़ो। अब जैसे कि बच्चे लोग ना बाय हार्ट करने जब जाते हैं क्वेश्चन आंसर्स को, तो आंसर जब लर्न करते हैं तो एक एक डेढ़ डेढ़ घंटा बीत जाता है और एक आंसर उनका लर्न नहीं होता है। क्यों? क्योंकि उनका कॉन्सेंट्रेशन नहीं लग पाता है। तो मैं आपको बोलता हूं कि अगर आप एक घंटा पढ़ रहे हो तो एक घंटे में 50 मिनट्स आप पढ़ाई करो, 10 मिनट ब्रेक ले लो। 50 मिनट आपने याद किया, भले ही वो आंसर पूरा कंप्लीट नहीं हुआ याद करके, लेकिन फिर भी 10 मिनट ब्रेक ले लेना जाके, जब ब्रेक लेके आओगे वापस याद करोगे तो आपका दिमाग फ्रेश रहेगा। तो 50 मिनट्स 10 मिनट्स, वैसे 45 15 कर सकते हो, आधा घंटा पढ़ रहे हो 25 मिनट 5 कर सकते हो, ऐसा आपकी मर्जी। आप पढ़ो, थोड़ा ब्रेक लो, शॉर्ट ब्रेक लो, पढ़ो फिर शॉर्ट ब्रेक लो, इस प्रकार लगातार 3-4 बार कर लोगे तो आपका बहुत अच्छा स्लॉट तैयार हो जाएगा और आप अच्छे से पढ़ सकते हो। तो ये टेक्निक फॉलो कर लेना, जैसे आपका याद करके हो जाएगा उसके बाद करना try to learn and write. जैसे आप याद कर रहे हो तो उस वक्त एक रफ बुक बना लो और कुछ कुछ इंपॉर्टेंट स्पेलिंग, हार्ड स्पेलिंग, कुछ इंपॉर्टेंट बुलेट पॉइंट्स के फॉर्म में ना राइट करने की कोशिश करो। उससे क्या होता है, बुलेट पॉइंट्स में जब आप लिखते हो तो याद भी कर रहे हो, लिख भी रहे हो, याद भी कर रहे हो, लिख रहे हो, तो बहुत सारे पॉइंट्स ऑटोमेटिकली रिवाइज आपको हो जाते हैं, लर्न हो जाते हैं, तो ये आप कर सकते हो। And last but not the least, ये सब करके जब हो जाएगा तो अब समय आ गया है रिवाइज करने का, क्योंकि रिवाइज अगर नहीं करते हैं तो हमें भूलने की चांसेस ज्यादा होती है। हम कोई भी चीज को जब दो बार पढ़ लेते हैं, तीन बार पढ़ लेते हैं, एग्जाम में जब लिखने जाते हैं तो याद आ जाता है, लेकिन सिर्फ एक बार पढ़ के जाओ एग्जाम में तो हो सकता है वो चीजें याद नहीं आए। तो रिवाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है, मेरे नजर में एक से दो बार रिविजन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर से रिवाइज करना। एंड साथ ही में आप अपना सेल्फ ब्लाइंड टेस्ट दे सकते हो। सेल्फ ब्लाइंड टेस्ट मतलब क्या होता है कि जैसे आपने क्वेश्चन के आंसर को लर्न किया, वो आंसर को अपने हाथों से ढको और कॉन्स्टेंटली बोलने की कोशिश करो कि मैं आंसर सही कॉन्फिडेंटली बोल पा रहा हूं क्या। इसको बोलते हैं सेल्फ ब्लाइंड टेस्ट। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते तो एक और टेक्निक है, आप अपने एक भाई बहन जो भी आपके फ्रेंड होंगे उनको बोलो कि ये क्वेश्चन, ये बुक ले और ये क्वेश्चन मुझे पूछ। जैसे ओरल लेते हैं ना हम लोग, ओरल वाइवा, वैसे ये क्वेश्चन ले और इसका क्वेश्चन पूछ, मैं आंसर देता हूं, तो चेक करना कि मैं आंसर बराबर दे रहा हूं कि नहीं। इस प्रकार से आप अपने फ्रेंड्स लोग का group, group circle, group study करके कर सकते हो। डेफिनेटली आप इस तरीके से अगर फॉलो करोगे तो you can score very good marks in your social study subject. And मैं वादा करता हूं अगर आप ये सब चीज फॉलो करते हो, डेफिनेटली थोड़ा मेहनत करते हो अपने एंड से, ऐसा नहीं कि मेहनत नहीं करना है, मेहनत तो आपको बहुत लगेगा, तो मेहनत कर रहे हो तो डेफिनेटली आप सोशल स्टडी सब्जेक्ट में भी 90-95% मार्क्स निकाल सकते हो आउट ऑफ 100। समझ में आ गया, क्लियर है? तो बस इसी के साथ वीडियो को समाप्त करता हूं। Thank you so much guys for watching this video. उम्मीद करता हूं आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। कमेंट करके मुझे बताना कैसा लगा है, पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और पहली बार आए हो चैनल को तो चैनल को सब्सक्राइब करना। ठीक है दोस्तों, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.